तो रामनगरी में नहीं चल पाया राम मंदिर का मुद्दा, अयोध्या में बीजेपी के काम नहीं आ पाए राम, रामनगरी अयोध्या में भाजपा का कमल नहीं खिल पाया। अयोध्या श्री राम जन्मभूमि और राम लला, ये तीन मुद्दे लोकसभा चुनाव में खूब गूंजे। भाजपा नेता और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी बार बार अपनी रैलियों में यह दोहराया कि भाजपा ने 500 सालों के लंबे इंतजार के बाद अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर बना। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा को पार्टी ने एक मेगा इवेंट बनाया। अयोध्या और राम मंदिर के दम पर भाजपा ने पूरे देश में जीत का बिगुल फूका था, लेकिन उसी अयोध्या में भाजपा को हार से संतोष करना पड़ा है। यहां की faizabaad loksabha सीट पर सपा के अवधेश प्रसाद ने भाजपा के लल्लू सिंह को चौवन हजार पांच सौ सड़सठ वोटों से शिकस्त दे दी। अवधेश प्रसाद वर्तमान में अयोध्या की मिल्कीपुर विधानसभा से सपा के विधायक हैं। उनके समर्थन में प्रचार करने पहुंचे अखिलेश यादव ने उन्हें पूर्व विधायक और भविष्य का सांसद कहा था। faizabaad की हार भाजपा के लिए मात्र एक सीट की हार नहीं है, बल्कि उनके हिंदुत्ववादी छवि और सबसे प्रमुख चुनावी मुद्दे राम मंदिर की भी जगह है। भाजपा की यह हार पार्टी की छवि के लिए एक बड़ा डेंट साबित हो सकती है। अवधेश प्रसाद सपा के पुराने नेताओं में से एक हैं। उन्हें मुलायम सिंह और अखिलेश यादव का बेहद करीबी माना जाता है। उन्होंने अपनी राजनीति की शुरुआत जनता पार्टी से की थी, लेकिन बाद में सपा के शुरुआती नेताओं में से एक रहे। वो नौ बार के विधायक और छह बार के मंत्री हैं। अवधेश प्रसाद को विधानसभा में वरिष्ठ सदस्य के रूप में माना जाता है और अखिलेश यादव के बगल में ही इन्हें बैठने का स्थान दिया जाता है। उन्हें मतदाताओं की नब्ज टटोलने में माहिर माना जाता है। लिहाजा samajwadiparty ने उनके नाम पर जो दांव चला, उसकी काट में भाजपा की मजबूत रणनीति भी फेल हो गई। उनके दलित होने के कारण बसपा का वोटर भी सपा के पाले में चला गया। गौरतलब है, जहां देश में इस बार कम मत प्रतिशत रहा, वहीं faizabaad पर 2019 लोकसभा चुनाव से अधिक वोट पड़े थे। 2019 के चुनाव में faizabaad में अट्ठावन दशमलव सड़सठ प्रतिशत मतदान हुआ था। 2024 के लोकसभा चुनाव में उनसठ दशमलव तेरह प्रतिशत वोट पड़े। आपको बता दें कि faizabaad loksabha क्षेत्र में एससी मतदाताओं की संख्या चौबीस दशमलव तीन प्रतिशत है और एसटी शून्य दशमलव एक प्रतिशत है। मुस्लिम मतदाताओं की संख्या सोलह दशमलव सैंतीस प्रतिशत है। इस क्षेत्र में सबसे ज्यादा पिछड़ी जातियों के मतदाता हैं, जिनमें यादव वोटर्स की संख्या करीब तेरह प्रतिशत है। स्वर्ण वोटर्स की संख्या उनतीस प्रतिशत है। भाजपा को लोकसभा चुनाव में पूरे यूपी में बड़ा झटका लगा है। अब देखना यह होगा कि भाजपा 2027 के चुनावों के लिए क्या रुख अपनाती है। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.